ओम आदि पुरुषाय नमः। क्या आप जानते हैं भगवान कृष्ण ने जीवात्मा के बारे में क्या कहा है? भगवान श्री कृष्ण भगवद गीता के दूसरे अध्याय में कहते हैं कि जीवात्मा अविनाशी है तो भला कैसे कोई इसका नाश करेगा? लेकिन जो ये हमारा स्थूल शरीर है, उसका विनाश निश्चित है। जीवात्मा जीव के शरीर के अंदर रहती है और हमेशा से शाश्वत है। ना कोई इसकी हत्या कर सकता है, ना कभी ये मरती है। जो यह सोचता है कि इसकी हत्या हो सकती है, वह बुद्धिहीन व्यक्ति स्वयं का ही शत्रु है। अज्ञानी जन ये नहीं जानते हैं और सोचते हैं कि ये मरणशील है। इसका ना कभी जन्म होता है और ना ही मृत्यु। यह हमेशा ही शाश्वत है। ना कभी इसका जन्म हुआ है और ना ही इसका कभी जन्म होगा। यह अजन्मा अविनाशी तत्व है। यही पुरातन सत्य है। यह अजन्मा, अव्यय और नित्य है। यही शाश्वत अविनाशी सत्य है। ऐसे जो नर जान जाता है, वो कभी किसी की भी हत्या नहीं करता है। जो इस शाश्वत सत्य को जानता है, हत्या का कारण भी नहीं बनता है। जैसे शरीर पुरातन फटा हुआ वस्त्र बदलकर नए वस्त्र धारण करता है, वैसे ही आत्मा पुराना शरीर त्याग कर नया शरीर धारण करती है। जीवात्मा का शस्त्र से छेदन असंभव है, ना ही अग्नि इसे जला सकती है, ना जल गीला कर सकता है, ना ही पवन इसे सुखा सकती है। यह हमेशा हर जगह विद्यमान है, स्थिर, अचल, सनातन है। जीवात्मा को व्यक्त नहीं किया जा सकता। ये मन से परे है, शाश्वत है, दिव्य है और विनाश ना होने वाला अविनाशी तत्व है।